Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 hindi की वर्कशीट नंबर 56 यानी कार्यपत्रक संख्या 56 को। आज की हमारी वर्कशीट काफ़ी आसान रहने वाली है और आज की इस वर्कशीट में हम व्याकरण की बात करने वाले हैं और व्याकरण में हम समझने वाले हैं कि पद परिचय क्या होता है और इसको हम कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी हिंदी की वर्कशीट नंबर 56 यानी कार्यपत्रक संख्या 56 है। हमारा विषय हिंदी है जिसमें हम व्याकरण में पद परिचय पढ़ने और समझने वाले हैं। आज की दिनांक 16 November 2020। पद परिचय का अर्थ होता है पद का परिचय देना। अब ये पद क्या है? पद होता है शब्द, यानी शब्द का हमें परिचय देना है, यानी वाक्य में जो शब्द हैं उनके बारे में हमें बताना है। जब किसी शब्द को हम वाक्य में प्रयोग करते हैं तो उसे हम पद कहते हैं। यानी जब शब्द को हमने किस में प्रयोग किया, वाक्य में, तो वो क्या हो गया, पद हो गया। जैसे जब किसी शब्द को वाक्य में प्रयोग करते हैं तो उसे पद कहते हैं। तो ये पूरा एक वाक्य हो गया। तो इसमें से जो भी शब्द है वो सारे शब्द पद कहलाते हैं। और ये जो पद होता है ये व्याकरण में बंधा होता है, क्योंकि वाक्य तभी बनेगा जब उसका कोई अर्थ निकलेगा, और अर्थ तभी निकलेगा जब हम व्याकरण के अनुसार लिखेंगे। तो प्रत्येक वाक्य में प्रत्येक शब्द व्याकरण से बंधा होता है, इसलिए उसे हम पदबंध भी कह देते हैं कई बार। ओके, और उसी पद का परिचय देना पद परिचय कहलाता है। यानी कि एक वाक्य में जितनी भी शब्द हैं उनमें से किसी एक का परिचय देना वो पद परिचय कहलाएगा। अर्थात उसके बारे में हमें बताना है कि वो शब्द संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है या विशेषण है या क्रिया विशेषण है या अवयव है, लिंग कौन सा है, वचन कौन सा है, काल कौन सा है, ये सब कुछ हमें बताना होता है। साथ ही साथ कि वो कर्ता है, कर्म है या करण है, किस रूप में प्रयोग किया गया है। ओके, जैसे एक हम उदाहरण लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पे दिया गया राम ने रावण को मारा, राम ने रावण को मारा। तो यहाँ पर राम जो शब्द है उसका परिचय होगा संज्ञा है। संज्ञा ना, किसी व्यक्ति, वस्तु, विशेष के नाम को हम क्या बोलते हैं, संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव इत्यादि को नाम को हम संज्ञा बोलते हैं। तो ये संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, एक वचन है, पुल्लिंग है और कर्ता कारक है। तो ये हो गया राम शब्द का परिचय। ऐसे ही हम रावण जो पद है उसका परिचय देंगे कि ये संज्ञा है, व्यक्तिवाचक है, एक वचन है, पुल्लिंग है, लेकिन कर्म कारक है, कर्ता नहीं है ना, कर्म कारक है। ऐसी अब मारा है शब्द, तो उसका परिचय कि ये क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, भूतकाल में मारा, यहाँ पे भूतकाल में इसको प्रयोग किया गया है, एक वचन है और पुल्लिंग है। ओके, यहाँ पे जैसे कुछ और शब्द दिए गए हैं, सोहन खेल रहा है, एक और वाक्य दिया गया है, तो इसमें सोहन और खेल दो शब्द हमें रेखांकित किए गए हैं। तो इनका हम पद परिचय कैसे लिखेंगे? जैसे दिया गया कि सोहन है, संज्ञा है, व्यक्तिवाचक है, एक वचन है, पुल्लिंग है और कर्ता कारक है। अब खेल, खेल क्या क्रिया हो गई, ओके, क्रिया हो गई ना, और ये सकर्मक है, भूतकाल है, एक वचन है और पुल्लिंग है। तो ऐसे हम पद परिचय देते हैं। अगर आपकी परीक्षा में पूछा जाता है तो हमें रेखांकित शब्द दिए जाएंगे और उसका पद परिचय देना होगा। ओके, तो यहाँ पर आज की जो हमारी वर्कशीट है उसमें भी हमें टास्क दिया गया। हमें टास्क क्या दिया गया कि हमें ये जो वाक्य दिए गए हैं इनमें कुछ शब्दों को रेखांकित किया गया है, कुछ पदों को हमें उनका परिचय देना है। तो चलिए हम हल करते हैं। वर्कशीट काफ़ी आसान रहने वाली है। जैसे पहला जो हमारा वाक्य है, राधा गीत गाती है, तो इसमें गाती है उसको रेखांकित किया गया है। तो गाती क्या है? क्रिया है, एक वचन है और अकर्मक है। दूसरा, हम लोग विद्यालय जाते हैं, तो इसमें हम लोग को रेखांकित किया गया है। हम लोग क्या है? बहुवचन है, कर्ता है, पुल्लिंग है और सर्वनाम है। उसके बाद तीसरा जो दिया गया है, सूर्य पूर्व में निकलता है। यहाँ पे सूर्य का पद जो पद है उसका परिचय देना। तो सूर्य क्या संज्ञा है, कर्ता है, एक वचन है, पुल्लिंग है और व्यक्तिवाचक है। उसके बाद वाणी अच्छा गाती है, वाणी अच्छा गाती है, तो यहाँ पे हमें वाणी का परिचय देना है। तो वाणी क्या है? संज्ञा है, किसी का नाम है, व्यक्तिवाचक है, कर्ता है, एक वचन है और स्त्रीलिंग है। ऐसे ही पांचवा जो दिया गया है, कौशल इस कक्षा का श्रेष्ठ छात्र है। हमें श्रेष्ठ रेखांकित करके दिया गया है, तो श्रेष्ठ क्या है? विशेषण है। कैसा विशेषण? गुणवाचक है और एक वचन है। उसके बाद जो छठा दिया गया है, शेर हिरण के पीछे तेज गति से भाग रहा है, तो यहाँ पे तेज है उसका पद परिचय देना। तो तेज क्या है? क्रिया विशेषण है, गति की विशेषता बता रहा है, अवयव है और एक वचन है। उसके बाद सातवां दिया गया है, सूरदास कृष्ण के भक्त थे, सूरदास कृष्ण के भक्त थे, तो हमें क्या बताना है कि सूरदास क्या है? संज्ञा है, व्यक्तिवाचक है, एक वचन है और पुल्लिंग है। प्रेमचंद महान कथाकार थे, प्रेमचंद महान कथाकार थे, इसमें हमें महान शब्द है, इसका पद परिचय देना। तो महान गुणवाचक विशेषण है, पुल्लिंग है, एक वचन है, विशेष्य व्यक्तित्व है यहाँ पर। ओके, व्यक्तित्व की विशेषता बता रहे हैं। हमें आपस में मिलकर रहना चाहिए, तो इसमें हमें का बताना, हमें पद परिचय देना, तो हमें क्या सर्वनाम है, बहुवचन है और कर्ता है। उसके बाद दसवां और अंतिम दिया गया है, जो परिश्रम करते हैं वे सफल होते हैं। यहाँ पे परिश्रम पद का परिचय देना, तो परिश्रम क्या है? भाववाचक संज्ञा है, पुल्लिंग है, एक वचन है और करण कारक है यहाँ पर। तो इस प्रकार से आज की वर्कशीट में हमने समझा कि पद परिचय क्या होता है और कैसे हमें लिखना होता है। बेहद आसान होता है, क्योंकि अगर हमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, वचन, लिंग इत्यादि पता है तो हम आसानी से लिख पाएंगे।
आप ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। अभी तक अगर आपने इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, घंटा भी बजा दीजिएगा ताकि हमारी एक दूसरे के ऊपर कृपा बनी रहे। Thank you, bye bye, have a nice day.